धंतोली थाने के तहत मानवता को शर्मसार करने वाली एक घटना सामने आई है। एक युवक ने 77 वर्षीय लकवाग्रस्त वृद्धा के साथ दुष्कर्म किया है। पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद होने के बाद फुटेज की जांच के बाद आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। लकवा के उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती 77 वर्षीय वृद्धा पर बलात्कार किए जाने का मामला सामने आया है। ऐन वक्त पर नर्स के कमरे में आने से इस शख्स की करतूत पता चल गई। ये घटना धंतोली थाने के तहत हुई है। पुलिस ने आरोपी दीपक विजय ठाकरे उम्र उनचालीस वर्ष गोपाल नगर को गिरफ्तार कर लिया है। पीड़ित 77 वर्षीय वृद्धा सेवानिवृत्त कर्मचारी है। उनका भतीजा गारमेंट व्यापारी है। वृद्धा ने भतीजे को दत्तक लिया है। भतीजा ही उनकी देखभाल करता है। दो दिन पहले वृद्धा को लकवा का दौरा आया। मंगलवार को भतीजे ने उन्हें धंतोली के एक निजी अस्पताल में भर्ती किया। आरोपी दीपक ठाकरे वृद्धा के भतीजे का मित्र है। मित्र होने से वृद्धा के भतीजे ने दीपक को काम पर भी रखा है वृद्धा की देखभाल के लिए। भतीजा मंगलवार से अस्पताल में ही था। बुधवार की दोपहर उसने दीपक को अस्पताल बुलाया और उसे घर से स्नान और भोजन करके आने का बताते हुए अपने आने तक वृद्ध चाची की देखभाल करने को कहा। लकवाग्रस्त होने से वृद्धा बिस्तर पर पड़ी हुई थी। इसका फायदा उठाकर दीपक उससे शारीरिक संबंध बनाने लगा। इसी दौरान नर्स कमरे में आई। दीपक दरवाजा बंद करना भूल गया था। दरवाजा खोलते ही नर्स को दीपक वृद्धा के बेड पर आपत्तिजनक अवस्था में नजर आया। नर्स ने शोर मचाकर साथियों को बुलाया। उन्होंने दीपक को पकड़ लिया और फिर फुटेज की जांच के बाद दीपक को गिरफ्तार कर लिया गया। अब तक तो महज छोटे बच्चियों और महिलाओं के साथ इस तरह की घटना होने की खबरें सामने आती रही है, लेकिन एक वृद्धा के साथ ऐसी शर्मसार करने वाली घटना के बारे में किसी ने सोचा तक नहीं था। लेकिन आरोपी को अब सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए ताकि समाज में खौफ निर्माण हो कि अगली बार कोई ऐसा साहस ना कर सके। ऐसी मांग नागरिकों द्वारा की जा रही है। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहीन पठान की रिपोर्ट।